हेलो दोस्तों वेलकम बैक टू माई चैनल आई आज हम बनाएंगे सोया बिन चाप यहां ले लिए है जिसके लिए मैंने सोया बिन टमाटर प्यूरी और सोया बिन को हमने मिक्सर ग्लाइंडर में पीस लिया है यह देखें इसका चानकर अच्छी तरह पॉडर बना लिया है य देखें दोस्तों जो हमने सोया बिन का चूरा लिया है उसमें हम पानी डाल देंगी दिया है ताकि यह अच्छी तरह से फूल जाए क्योंकि सोया बिन काफी पानी ले ले लेती है आपको थोड़ा ही डालना है यह जादा जाल गया देखते हैं इसका अब हम क्या करेंगे इसको इस तरह से करने के बाद हम इसका एक डौ बनाएंगे जो हमने मैदा लिया है नो दोस्तो मैदा का और इसका डौ बनाएंगे इसे एक तरफ रख देते हैं और यहां कड़ाई में एक तरफ मैंने गैस पर पानी रख दिया है इस पानी को हम छोड़ देते हैं उबलने के लिए और यहां मैदा में दूच्छट इसमें डाल रहा हैं अब देखे आगे क्या करना हैं इसका कि हम बड़ी असा प्रेपक डो बनालेंगे .. अदिकि से हमें अधा कई wł he heug हुआ घर तो इसम दें मिक्स करते जाना है , किस तरह मैं कर रही हूं बहुत ही अराम 스 मले नहीं है ..來到 अगर आप पतला , इस तरहerta शुजी या मैदा से मिक्स करना है तोड़ी मात्रा में यालना है ज्यादा मात्रा में नहीं डालनी है इस तरह से करने के बाद है पर्फेक्ट्ट और तैयार हो जाएगा जैस्स प्रफेक्ट और तैयार कर लेंगे दोसतों जैसे यह इस ट्यार में आपको 15-20 difference पड़ने करते देंगे लेंगे अगे कुछ चम्ची आए देखे इसको देख लीजिए सैट हो गया है यहां मैंने कुछ चम्चे ले ली है और चम्मच की जो पीछी की तंडी होती है जहां से हम पकडते हैं जी हां वहां पर हम टोड़ा सा पानी लगाएंगे और इस तरह से देखिए चाप को बनाएंगे अपने हाथों के साइता से इस पर एक रोल त्यार करेंगे इस तरह से आप चाहें तो आपके पास अगर आइस क्रीम के स्टिक हो तो वो भी ले सकते हैं यह देखिए अच्छे से दबाना है यहीं पानी में खुलना जाए इस तरह से इसको करना है इसी तरह आपने जितनी भी चम्चिया ली हो जितना जिस हिसाब से आपका डो है इसे तयार कर लेंगे यह देखिए हो गया ना सैट इस तरह अगला इसी तरह दूसरी चम्मच पर भी लगा लेंगे यह देखिए पतला या मोटे चाप बनाने हैं यह आपकी इच्छा है मैं इन्हें मीडियम बना रही हूं बिल्कुल ना जादा पतले ना जादा मोटे यह जब यह बन जाएंगे इदर पानी हमारा हो चुका है इनने हम पानी में छोड़ देंगे देखिये इस तरह से अ जैसे जैसे हमारे चाप बनते जाएंगे और दो चाप हम आपको ऐसे ही बना कर दिखा रहा है इनका रोल बनाईए और पानी में डाल दीजिए हम बिना चमचे के भी आप इसे बना सकते हैं अगर आपको उसमें चमच नहीं लगानी तो आप इस तरह से बना सकते हैं लेकिन मा अच्छे तरह से उबल जाएं दोस्तों उसके बाद इने पानी से बाहर निकालना है जब तक अच्छे से नहीं बन जाए तब तक इने मत उतारना उतारने के बाद दोस्तों कड़ना करते हूँ इन्हे एक बरतन में ट्रांस्फर कड़ लेना है ये देखे मैंने भी यहां निक इस तरह से सारे दे निकाल ली है मैंने जितने भी चाप बनाए हैं अभी मैं निकाल रही ही हूँ चिम्ते की साइता से बहुत करम है दोस्तों ध्यान से आपको इस रैसी पीप को बनाते वह बहुत दहन पड़ना पड़ेगा क्योंकि पानी बहुत करम है और जब आप इन चाप को घर में बनाएंगे तो आपके घरवाले खुश हो जाएंगे और चाप बजार से कभी भी भूल कर नहीं लाएंगे ये देखे कितने सारे चाप तयार हो गई है ये देखे इसको अब हम क्या करेंगे इसको हम उतारेंगे चम्चे से आपको दिखाते हैं ये थोड़े ठंडे हो चुको हैं ज्यादा ठंडे तो नहीं हुआ हैं फिर भी दोस्तों आपके लिए रिस्क लगी लेते हैं ये देखें इस तरह से आप इसे पुश करेंगे ये निकल जाएगा ये देखें कितना लचील इनकी कटिंग कीजिए और अगर इसमें निशान नहीं बना है तो आप चाको की सहयता से निशान भी बना सकते हैं इस तरह से ये देखें सबी चाप की हमने कटिंग कर लिए अब हम इसे फ्राइब करेंगे ये देखें इस तरह से तेल गराम हो चुका है अब हम इसमें अपने दिरे-दिरे करकर चाप डाल रहे हैं जो हो फ्राइब करेंगे चाप को हम हमेशा फ्राइब करते हैं तो हम इने भी फ्राइब करेंग यह देखे अब हम इसे अलट पलट करेंगे इसी के बचे हुए तेल में अब हम देखे इसे फ्राइ करने के बाद जो तेल डल बचा है उसी में हम अपनी सब्दी का तड़का लगा देंगे यह देखे यहां डालेंगे हम इसमें बहुत गरम तेल है इसमें हम डालेंगे प्या अब ट्रच में के अधिया तरहा हमारे बाहँ करेंगे स्वाइभ सब्सक्राइब सकते हमारे मसाले। मसाल размotta नकाम करो चाला है फिर दिल डखेnga नाईल के ढुन सब्सक्राइब डाले ताता कर श॥ाना होता हो जिसमेझ तक को पक्य। तो इसमें आपको काजू वाला पेस्ट डाल देते हैं यह काजू पीछने के लिए हमने दूद का उपयोग किया था देखे वो डाल दिया है पेस्ट हमने किस तरह का कलर हमारी प्योरी का हो चुका है देख रहे हैं आप पूरा रेस्टोरेंट स्टाइल है जी हां जो बजार म के ठोड़ि हैरय के थोड़ी से मिठास होती है इसलिए वू हलका सा मीटा पन भी सबी में हाता है यह यह मैंने एक टेबल स्पून नमक डाल दिया है ने ज़्ञ आ legukा एक ती स्पून मैंने इसमें लाल मिर्ट लाल मिर्ट नी आट की है और हाफ टी स्पून starts withogeneous अ अपने स्वाद अनुसार मसाले अट कर लीजिए और फिर क्रेवी इसकी अच्छे से पकाईए देखे कितनी गाड़ी क्रेवी हो रही है थोड़ी सी हल्दी और डाल देते हैं क्योंकि ज्यादा वाइट आ रही है सबजी का कलर यह देखे इस तरह से इसे हमें मसाले को अच्छ जबत नहीं है लाइची पोडर में ठीड़ा समय अंदिया है यह देखे अब मैं आट करूंगि इसमें ठीट दूद जी हाँ इसके अंदर हम डालेंगे ठोड़ा सा दूद दूस्तों क्योंकि हम यह सबसी जो बना रहे हैं यह हम एने डाल दीजिए इसमे चमच सूजी जिससे हमारी gravy होगी पूरी भाड़ी अभी तक तो हमारे टमाटर और पयाज का पेस्ट ना अभी सूजी डाल दिया है हमने आप चाहें तो पेस्ण भी डाल सकते हैं लेकिन मैंने इसमें सूजी एड किया है क्योंकि बजार में जो आप ग्रेवी खाते हैं उसमें सूजी ही होती है जी हाँ चाहे तो आपको भी महसूस करके देखे का आपको पता लग जाएगा और अब एट करेंगे हम इसमें दूद जी हाँ दूद वॉयल किया हुआ ठंडा करके हमें लेगे अब आगे देखिए इस सब्सक्राइब आपकी ग्रेवी इतनी गाड़ी हो गई है कि आपको कि इसमें आप कुछ भी सब्सक्राइब तो उसका टेस्ट अलग ही आएगा जी हां आप इसमें उबले हुए आलू भी डाल सकते हैं मैंने इसमें एक ग्लास पर करदू दूर डाल दिया है यह देखिए पतली करने के लिए लेकिन यह फिर भी पतली नहीं हुई जब यह ग्रेवी हमारी अच्छी ते पक जाए इसे हमें बहुत अच्छे से पकाना है कच्छा पन इसमें बिल्कुल नहीं रहना चाहिए क्योंकि मैच साले भी हमने जादा नहीं डाले हैं दोस्तों और इसमें मसाला बहुत थोड़ा डाला है इसलिए अब हम यह देखें कितनी काड़ी हो गई है 15-20 मिंट जब यह पक ले उसके बाद हम इसमें चाप डाल देंगे क्योंकि चाप हमारे जादा आच नहीं लेते हैं इसलिए हम इने पूरी ग्रेवी तया होने के बाद जब वह पक जाए ठब डालेंगे और फिर इसे थोड़ी सी देर पकाएंगे बस और जैसे ही थोड़ी सी देर हो जाएगे मसाला रम जायेगी though करेंग अ ऑर आद 20 मिंट बाद इसे करेंगे service कितनी गाड़ी सब्जी जब आप इससे CBD शृण न तर्पर से मैं तोड़ा सा दूड़ कर वो डालने दूद्ध ज्यादा वैस्ट रहेगा क्योंकि हमने यह सब्जी पूरी दूद्ध से बनाई है पानी का इसमें कहीं भी उप्योग नहीं किया है सिवाए चाप उबालने के तो दोस्तों हमारी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना यह वी वीडियो में फिर मिलेंगे